Hello everyone, I am Priyanka Mishra. Welcome back to my YouTube channel. Students, आज हम class 6 Vasant भाग 1 से चैप्टर नंबर 16 जिसका शीर्षक है van ke marg mein, इसके प्रश्न उत्तर देखेंगे। इसके mcq क्वेश्चंस और भावार्थ मैं आपको प्रीवियस वीडियो में बता चुकी हूँ। आप हमारे चैनल पे जाके प्लेलिस्ट में देख सकते हैं या फिर कमेंट बॉक्स में जो लिंक दी गई है उसके थ्रू वहाँ पर देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम इसके प्रश्न उत्तर। क्वेश्चन फर्स्ट है, नगर से बाहर निकलकर दो पग मतलब दो कदम चलने के बाद सीता जी की क्या दशा हुई? तो इसका उत्तर देख लेते हैं। नगर से बाहर निकलकर दो कदम वो चली तो चलने पर ही सीता जी कैसी हो गई? पसीने से लथपथ हो गई। और उनके पैरों में क्या हो गया था? कांटे चुभ गए थे और उनके जो होंठ है वो भी सूखने लगे थे प्यास की वजह से। वो बहुत ज़्यादा थक गई थी। वो तो राजकुमारी थी, अब उन्होंने कभी ज़िंदगी में ऐसा कष्ट देखा नहीं था। जैसी वो दो कदम चली तैसी उनको थक भी गई, उनको प्यास भी लग गई थी। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब कितनी, अब और कितनी दूर चलना है, पर्णकुटी कहाँ बनाइएगा, किसने किससे पूछा और क्यों? पर्णकुटी मतलब घास फूस की झोपड़ी। तो यहाँ पर देख लेते हैं इसका आंसर। आंसर क्या है? सीता जी जो थी उन्होंने राम जी से पूछा, क्योंकि वो क्या थी, बहुत ज़्यादा थक गई थी और उन्हें बहुत ज़्यादा प्यास भी लग रही थी। तो उन्होंने राम जी से पूछा कि अभी और कितना चलना है और हम पर्णकुटी कहाँ पर बनाएंगे। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राम ने थकी हुई सीता की सहायता क्या सहायता की? तो इसका आंसर देख लेते हैं। राम जी ने सीता जी के पैरों को हाथ में लेकर उनको सहलाया और उनके जो पैरों में कांटे लगे हुए थे, चुभ गए थे, उन कांटों को उन्होंने प्यार से निकाला। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दोनों सवैयों के, सवैयों के प्रसंगों में अंतर स्पष्ट करो। तो पहला सवैये में जो है कवि ने क्या कहा है, राम सीता और लक्ष्मण जी के वनवास के लिए नगर से बाहर निकलने के बारे में बताया है कि वो किस प्रकार से निकले थे, सीता जी कैसे थक गई थी। और दूसरे सवैये में क्या है, लक्ष्मण जी क्या करते हैं, सीता मैया और राम जी के लिए पानी लेने जाते हैं और राम जी जो है सीता के प्रति, सीता माता जी के प्रति जो अपना प्रेम दर्शाते हैं उसका वर्णन किया गया है। देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। पाठ के आधार पर वन के मार्ग का वर्णन अपने शब्दों में करना है। तो इसका उत्तर देख लेते हैं। कविता में तुलसीदास जी ने ये प्रसंग बताया है कि जब श्री राम जी, लक्ष्मण और सीता जी वनवास के लिए निकलते हैं तो नगर से थोड़ी दूर में निकलते ही सीता जी क्या होती हैं, वो थक जाती हैं, उनके माथे पर बहुत ज़्यादा पसीना होने लगता है, उनके होंठ प्यास से सूखने लगते हैं। लक्ष्मण जी पानी लेने जाते हैं तो उस दशा में श्री राम जो थे वो पेड़ के नीचे विश्राम करने के लिए वो जो थक जाती हैं तो श्री राम जी से विश्राम करने के लिए कहती हैं। तो राम जी जो हैं उनकी इस दशा को देखकर क्या होते हैं, बहुत ज़्यादा दुखी होते हैं, व्याकुल होते हैं। तो वो और उनके सीता वो बैठते हैं वहाँ पर और सीता जी के पैरों को सहलाते हैं और उनके कांटों को, उनके पैर में चुभे जो रहते हैं कांटों को निकालते हैं। तो जब वो पैर से कांटे निकालते हैं तो जो सीता जी हैं वो उनके प्रति प्रेम को देखकर कि राम जी उनसे कितना प्रेम करते हैं तो वो मन ही मन क्या होती हैं, मुस्कुराती हैं और प्रसन्न होती हैं। देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम सवैये में कवि ने राम सीता के किस प्रसंग का वर्णन किया है? ये शॉर्ट में आ सकता है। तो प्रथम सवैये में कवि ने राम सीता के वनगमन का वर्णन किया है। देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, वन के मार्ग में सीता को होने वाली कठिनाइयों के बारे में लिखो। तो वन के मार्ग में जो है सीता जी को क्या था, बहुत सारी कठिनाइयों बाधाओं का सामना करना पड़ा था। कैसे कि वो चलते चलते थक गई थी, उनके माथे से पसीना भी बहुत ज़्यादा आने लगा था, प्यास से उनके होंठ भी सूखने लगे थे, नंगे पाँव होने के कारण उनके पैरों में कांटे भी चुभ गए थे। तो उनको बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ा था, क्योंकि वो आम नागरिक तो थी नहीं, वो राजकुमारी थी। तो जब राजकुमारी को इतना कष्ट सहना पड़ेगा तो दुख तो होगा ही उन्हें, परेशानियां तो झेलनी ही पड़ेंगी। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, सीता की आतुरता देखकर राम की क्या प्रतिक्रिया होती है? अब सीता जी को आतुर देखकर मतलब तो राम जी कैसे होते हैं, वो बहुत ज़्यादा व्याकुल हो जाते हैं और उनकी आंखों से कैसे होते हैं, जब उनकी परेशानी देखते हैं राम जी तो उनकी आंखों से आंसू निकलने लगते हैं, क्योंकि उन्होंने जो है सीता जी की कभी ऐसी दशा नहीं देखी थी जैसी उनकी दशा हो गई थी। देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, राम बैठकर देर तक कांटे क्यों निकालते रहे? इसका ऑप्शन सॉरी आंसर देख लेते हैं। जब लक्ष्मण जी जो जब जल लेने जाते हैं, जब सीता माता को प्यास लगती है तो लक्ष्मण जी जो है जल लेने जाते हैं, तो श्री राम जी पेड़ के नीचे विश्राम करने के लिए माता जी कहती हैं कि विश्राम कर लीजिए, तो उनकी स्वयं की अत्यंत दयनीय दशा को देखकर राम जी क्या हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा दुखी हो जाते हैं, सोच में पड़ जाते हैं और थोड़ी देर विश्राम करने के बाद वो सीता जी के क्या पैरों से कांटे निकालने लगते हैं, जिससे उनके कष्ट तनिक थोड़ा मतलब कष्ट जो है तनिक मतलब होता है कम हो सके। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, सवैया के सवैया के आधार पर बताओ कि दो कदम चलने के बाद सीता का ऐसा हाल क्यों हुआ? तो सीता जी जो थी बचपन से ही क्या थी, राजकीय स्वभावों से पली बड़ी थी। अब उन्होंने इतना कष्ट तो जीवन में कभी नहीं देखा था, ना तो वो वन के मार्ग में आने वाली बाधाओं का उनको ना अनुभव था, ना ही वो इतना पैदल कभी चली थी। उनको क्या पता था कि किस तरीके से जीवन, अब उनके लिए तो फूल फूलों का जब वो चलती थी तो फूल सजे रहते थे, तो उन्हें कांटे तो चुभने रहते नहीं थे।
और ना ही कभी वो इतना पैदल चली थी। तो इन सभी सुविधाओं के अभाव से वन के जीवन में, वन जीवन के अब अभ्यस्त न होने के कारण भी जल्दी ही थक गई थी। वो इस वा, वातावरण में वो रही नहीं है, इसी वजह से वो ज़्यादा थक गई थी और उनके माथे से क्या है, पसीना बहने लगा था। स्टूडेंट्स, इसके जो जितने भी question answer बनते थे वो यहाँ पर अब ख़त्म हो गए हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट चैप्टर के साथ मिलेंगे। स्टूडेंट्स, हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए, वहाँ पे आपको जो भी आपको चैप्टर, जो जो भी कोई सब्जेक्ट है आपके जितने भी, उन सब की पीडीएफ आपको वहाँ पर मिलेगी। चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye students, take care.